Hello friends, welcome to pinkashiya kitchen, my channel. आज मैं बनाने जा रहा हूँ जी पास्ता। पास्ता बनाने के लिए एक कढ़ाई में मैंने पानी लिया है। किसी बर्तन में पानी ले सकते हो आप। अब मैं इसमें डालूँगा पास्ता। पास्ता डालने के बाद इसमें एक चम्मच के करीब नमक डाला जाएगा। अब इसको पानी को उबलने देंगे। जब तक ये पानी उबलता है तब तक हम पास्ता के लिए चटनी बना लेते हैं, जिसमें हम मैंने लिया है ये चार से पाँच सूखी लाल मिर्चें जो गर्म पानी में भिगो के रखी हुई थी। साथ में दस से बीस लहसुन की कलियाँ हैं। तीन टमाटर लिए हैं काट के, बड़े बड़े मोटे मोटे काट लिए हैं। इसका बनाएंगे जी पेस्ट। ये इसका पेस्ट बन चुका है जी। पेस्ट में थोड़ा सा ऑरेंज कलर लग रहा है। इसके दो ही इलाज हैं, या तो आप इसमें लाल कश्मीरी मिर्च डाल लें या कलर डाल लें। अब मैं कश्मीरी मिर्च डालूँगा इसमें। इधर हमारा पास्ता पक रहा है। पास्ता लगभग फिफ्टी परसेंट पक चुका है। ये मैंने पाइप पास्ता लिया है, आप मैकरोनी भी ले सकते हो, वो आपकी इच्छा है। अभी मैंने लाल मिर्ची डाली है इसमें कश्मीरी, इससे इसका कलर बढ़िया बन गया है। अभी पास्ता को पकने देंगे। पास्ता को तीन से चार मिनट और लगेंगे अभी। उसके बाद पास्ता को हम छान लेंगे, पानी अलग कर लेंगे। अभी देख लेते हैं, कलर चेंज हो चुका है पास्ता का। इसको हाथ में पकड़कर ना दबाकर चेक किया जाएगा तो पता चल जाता है कि ये बन गया है। जैसे चावल को चेक करते हैं ना दबा के, ऐसे।
हम्म, ये बन गया है जी, देखिए। अभी छान कर ले लिया ये पास्ता, गैस बंद है। अभी इसमें हम शिमला मिर्च और कैरेट डालेंगे। इसमें आप वो सारी सब्जियां डाल सकते हैं जो कच्ची पक्की आप खा सकते हो, कोई भी सब्जी आप डाल सकते हो इसमें। अभी इसमें डालेंगे हम मैगी मसाला। मैगी मसाले के साथ ही हम डालेंगे इसमें जो हमारा पिज़्ज़े वाला मसाला होता है वो। पहले सॉस डाल लेते हैं। सॉस के चार से पाँच चम्मच डाल लेंगे अच्छी तरह से। ये मैगी मसाला डाल लिया जी। अभी ऑर्गेनो डालेंगे, जो पिज़्ज़ा पे, जो पिज़्ज़े के ऊपर डाला जाता है ऑर्गेनो, वो मसाला है ये। साथ में डालेंगे मिक्स्ड हर्ब्स। अभी इन सबको मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। अच्छी तरह से मिक्स करना है इसको, ताकि जो सॉस और मसाले हैं वो पास्ता से अच्छी तरह से लिपट जाएं। अभी इसमें डालेंगे हम टमाटो केचप और नमक डालेंगे थोड़ा सा। नमक डालने के बाद टमाटो केचप भी डाला जाएगा इसमें। अभी इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें टमाटो केचप डलेगा। ये टमाटो केचप डाल दिया जी अच्छी तरह से। अभी टमाटो केचप डालने के बाद इसको भी मिक्स किया जाएगा अच्छी तरह।
ये सारे मसाले रल के इकट्ठे ही पास्ता को बहुत अच्छा और टेस्टी तैयार करेंगे। अभी इसमें डालेंगे जी तेल। आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हो। मैंने सरसों का तेल गर्म करके डाला है इसमें। गर्म करने के बाद ठंडा कर लिया था। भाप निकलने के बाद सरसों का तेल हमेशा ऐसे ही डालना चाहिए। सरसों का तेल डालने के बाद फिर इसको मिक्स करेंगे। फिर देखना आप पास्ता कैसे शाइन करता है। अभी गैस चला दिया है। गैस चलाकर अभी ये तेल डाला है, जो मसाले डाले हैं इनको पकाएँगे। तीन से चार मिनट का प्रोसेस है जी। तीन से चार मिनट में हमारा पास्ता शाइन करने लग जाएगा, मसाले बढ़िया पक जाएँगे, अच्छा टेस्ट आएगा। ये थोड़ा सा तेल और डाल दिया, मुझे लगा है कि तेल कम है तो साथ वाले बर्तन में से मैं निकाल कर तेल डाल रहा हूँ। इसमें ये ध्यान रखना है कि थोड़ा बहुत टाइम बाद कड़छी हिलाते रहना है, नहीं ये पास्ता नीचे लग सकता है। अभी ये पास्ता जो है बस इसमें मसाले ही मेन पकने की ज़रूरत है। सब्जियाँ तो हम कच्ची पक्की वही डाली है जो कच्ची पक्की खाई जा सकती हैं। देखिए अब पास्ता कितना अच्छा शाइन कर रहा है। बहुत बढ़िया बन के पास्ता हमारा तैयार हुआ है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अभी इसको हम सर्व करेंगे। सर्व करने के बाद इसके ऊपर अगर आपको लगे कि ये वाली चटनी थोड़ी सी और डालकर इसको आप और स्पाइसी बना सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी पास्ता तैयार हुआ है जी। Thank you.